Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे, जहां हम बातें करते हैं fashion, beauty, lifestyle, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो फ्रेंड जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो जो है वो लड्डू गोपाल के चंदन श्रृंगार पर है, जो कि मैंने एकादशी के लिए आपको बताने जा रही हूँ कि आप इस एकादशी पर लड्डू गोपाल को इस प्रकार से तैयार कर सकते हैं। तो मैं एक आइडिया आपको देने जा रही हूँ, वैसे आपकी खुद की भी क्रिएटिविटी है, आप उसके अनुसार भी जो है वो कर सकते हैं। मैंने ये किया तो मुझे लगा मैं आपके साथ ही ये शेयर कर दूँ। तो ये आप देखें कि बहुत ही सिंपल है, बहुत ज़्यादा मतलब हाबड़ वाला नहीं है, मतलब आ, बहुत ज़्यादा पुता हुआ सा नहीं है, बहुत ही सोबर सा मैंने किया हुआ है। तो मैं ये आपको दिखाने जा रही हूँ। और इससे पहले मैं बहुत हैवी हैवी श्रृंगार करके दिखा चुकी हूँ चंदन से, तो आप चाहें तो उन वीडियो को भी वॉच कर सकते हैं। तो ये आप देखें, नेत्रों का श्रृंगार मैंने कई लेयर में किया है। आ, मतलब ये जो है ना लेयर, ये वाली जो है वो ब्राउन सिंदूर की है, ब्राउन का जो गेरुआ कलर का, इस कलर का जो सिंदूर है ना, इसकी है जी। और ये उसकी है, ये वाइट सिंदूर चंदन की है और ये पीले चंदन की है। मैं सिंदूर बोल रही हूँ, पता नहीं क्यों, ये चंदन की ही है, ये चंदन है। और ऊपर जो है वो रेड चंदन से मैंने बिंदियाँ लगाई हैं। कानों पे श्रृंगार किया है हल्का सा, माथे पर इनका जो है तिलक वो भी चार लेयर से बनाया है, सेम सेम नीचे ऊपर करके। यहाँ इनके जूड़े को थोड़ा सा कलर किया है। यहाँ इनके गले पे मैंने दो हार बनाए हैं चंदन से, एक ये वाला शॉर्ट हार और ये लॉन्ग हार। तो बहुत ज़्यादा नहीं किया मैंने इसमें, बस पोल की डॉट से जो है वो डिज़ाइन बनाई है। हाथों को अगर आप देखेंगे तो हाथों पे मैंने, मैं आपको ऐसे दिखाती हूँ उठाकर, ये हाथों पे आप देखेंगे मैंने कड़े बनाए हैं पीले और लाल रंग के चंदन से, इनको नखून पर नेल पेंट टाइप का लगाया है। ये आप देखें बहुत ही सोबर सा बाजूबंद बनाया है मैंने इनके हाथों पर, लड्डू पे भी कलर किया हुआ है। तो ये जो एकादशी आने वाली है तो आप इस एकादशी पर इस तरीके से श्रृंगार कर सकते हैं, क्योंकि वैशाख माह चल रहा है, चंदन यात्रा का पर्व चल रहा है, तो ऐसे में आप इस प्रकार से श्रृंगार कर सकते हैं एकादशी पर। कुछ लोगों का कमेंट है कि दीदी क्या प्रतिदिन ऐसे ही श्रृंगार करते हैं? जी नहीं, आप हर दूसरे तीसरे चौथे दिन पर हफ्ते में एक बार अच्छे से बॉडी पर लेप कर कर, मतलब अपनी सुविधा के अनुसार जो भी आपको टाइम मिलता है, जो भी टाइम आपके पास रहता है, उसमें अपनी सुविधा के अनुसार इनका श्रृंगार आप कर सकते हैं। कोशिश करके एकादशी पर ज़रूर करिएगा। जो लोग एकादशी का व्रत रहते हैं वो तो करते हैं, आप लोग भी करिएगा, क्योंकि जो सेवा लिए हुए हैं वो बहुत अच्छे से करते हैं, जो नहीं लिए हुए वो भी करते हैं। तो अगर आप करना चाहते हैं तो आप इस प्रकार का श्रृंगार जो है वो चंदन से कर सकते हैं। सभी लोगों का कमेंट है कि दीदी चंदन श्रृंगार के और भी आइडिया दीजिए हमें, तो मैं इसके पहले दो या तीन वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ जिसमें मैंने हैवी श्रृंगार दिखाया है, लाइट श्रृंगार दिखाया है, एक ही कलर से चंदन श्रृंगार करके दिखाया है, इसमें मैंने तीन कलर मिक्स किए हैं, लेप करके दिखाया है। तो कई प्रकार के चंदन श्रृंगार के वीडियो अपलोड हैं, आप उन्हें देखकर थोड़े से आइडिया ले सकते हैं, इससे भी आइडिया ले सकते हैं, मिला जुला के एक बहुत अच्छी सी डिज़ाइन निकाल सकते हैं।
क्योंकि ये तो खुद की क्रिएटिविटी है, खुद के भाव है, खुद पर डिपेंड करता है। और मैं एक चीज़ इसी वीडियो में आपको दिखा दूँ, एक लोगों का कमेंट आया था कि दीदी आपने अपने मंदिर में एक फ्रिज रख रखी है क्या? तो जी हाँ, एक फ्रिज रख रखी है, मैं आपको इसी वीडियो में दिखा देती हूँ कोशिश करके। आ, थोड़ा सा मैं कैमरे को करती हूँ। और ये जो है हमारे मंदिर का पोर्शन है और ये आप देख सकते हैं ये मिनी फ्रिज है और ये मंदिर का ही फ्रिज है। ये मैं पर्सनली यूज़ नहीं करती हूँ, बहुत ही छोटा सा फ्रिज है ये, आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा सा फ्रिज है ये और ये मंदिर का ही है, पर्सनली ये मंदिर में ही रहता है। और सर्दी में मैं यहाँ से हटा देती हूँ क्योंकि मुझे जगह मिल जाती है थोड़ी सी, इसलिए हटा देती हूँ। ये लड्डू गोपाल का झूला रखा हुआ है, सोने वाला पालना यहाँ मैंने उतार दिया है अभी। तो ये जो है ना फ्रिज मंदिर का ही है। तो कमेंट आया था मेरे पास कि दीदी क्या ये फ्रिज है, अगर फ्रिज है तो कितना बड़ा, बहुत छोटा फ्रिज है। इनफैक्ट मैं आपको ऊपर दिखा दूं कि ये ना यहीं कहीं लिखा होगा, ये शायद फिफ्टी लीटर का है या I don't know कितने लीटर का है। मैं कभी इस पर पर्सनली वीडियो बना के आपको दिखा दूँगी कि ये कितने लीटर का है, बट ये बहुत छोटा सा फ्रिज है। तो एक जो कमेंट था वो मैं आपको ये बता दूँ। तो ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अभी पूजा की हुई है मंदिर में, इसलिए पुष्प वगैरह अर्पित हैं। और ये हमारे लड्डू गोपाल हैं, तो इनका श्रृंगार आप चंदन से इस प्रकार से कर सकते हैं। तो मुझे लगा क्यों ना ये वीडियो आपको दे दूँ। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप जानते हैं आपको क्या करना है। अगर आप नए हैं चैनल पर तो आपको सब्सक्राइब करना है, पुराने हैं तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सभी लोगों को कमेंट करना है। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज्वाइन भी कर सकते हैं, वहाँ भी हमारी बहुत ही प्यारी सी फैमिली है, तो आप मुझे वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। और ये देखिए गलंतिका चढ़ी हुई है, सब लोगों का कमेंट रहते हैं कि दीदी गलंतिका वगैरह दिखा दिया करिए, दर्शन करा दिया करिए। तो जी हाँ, आप देख सकते हैं ये जो है जी। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ न्यू वीडियो, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिए। मैं मिलती हूँ विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए जय Shri Krishna, Radhe Radhe, bye bye friends, bye bye.